नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका affairs cloud में। तो दोस्तों, देश की सबसे बड़ी हथियार निर्माता कंपनी DRDO ने एक ऐसा हथियार बनाकर तैयार कर दिया है जिससे चीन और पाकिस्तान की नेवी दहल उठेगी। और अभी हाल ही में अंडमान और निकोबार कमान ने ब्रह्मोस और उरन मिसाइल को दाग कर भारतीय नौसेना ने अपनी ताकत को परखा है। और इस टेस्ट में दोनों ही मिसाइलों को एक ही टारगेट को तबाह करना था और दोनों ही मिसाइलों ने विनाशकारी प्रभाव के साथ अपने इस टारगेट को नेस्त नाबूद करके सफल हुई हैं। और अब DRDO ने फिर से एक नया कारनामा कर दिया है और जिस हथियार को DRDO ने बनाया है, यह हथियार चीन के बड़े से बड़े जंगी जहाजों को जलाकर राख कर देगा। तो सब कुछ बात करेंगे DRDO के इस हथियार के बारे में। वीडियो को पूरा देखें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों, ये खबर निकल कर आई है कि DRDO ने air launch anti ship missile को विकसित कर लिया है और ये मिसाइल अपने आप में इतना दमखम रखती है कि चीन के स्टेल्थ जहाज भी इसकी नजरों से बच नहीं पाएंगे। और चाहे किसी भी देश की नेवी हो, सबकी नींव इन्हीं जंगी जहाजों पर ही टिकी रहती है और यही जहाज दुश्मन को डराने का कार्य भी करते हैं। और आपको साफ-साफ बता दूं कि किसी भी नेवी की 50 से 60% की ताकत इन्हीं वारशिप्स में छिपी होती है और अगर इन्हीं वारशिप्स को ही तबाह कर दिया जाए तो दुश्मन नेवी की कमर टूट जाएगी और 10 सालों तक भी दुश्मन की नेवी उस कंडीशन तक नहीं पहुंच पाएगी जिस कंडीशन में वह पहले थी। और चीन की बढ़ती नौसेना की ताकत का जवाब अब भारत ने ढूंढ निकाला है और DRDO ऐसी ऐसी मिसाइलें सिर्फ और सिर्फ चीन को ध्यान में रखते हुए बना रहा है। और DRDO ने इसी कड़ी में NASM-SR यानी कि naval anti ship missile short range को बनाकर तैयार कर दिया है। और DRDO ने इस NASM-SR missile में एक खास तरह के सीकर को लगा दिया है जो खराब से भी खराब मौसम में दुश्मन को ढूंढकर सेकंड्स में तबाह करके रख देगा। और आपको बता दूं, सिर्फ इस मिसाइल में बढ़िया सीकर ही नहीं लगा बल्कि इसमें एडवांस फीचर और 100 किलोग्राम के वारहेड को भी ले जाने की क्षमता मौजूद है। अब आप लोग जरा सोचिए कि 100 किलोग्राम का बारूद जिस भी समुद्री जहाज पर गिरेगा तो उसका क्या हाल होगा और 100 किलोग्राम के धमाके से दुश्मन का बड़े से बड़ा जहाज भी समुद्र में डूब जाएगा। वहीं DRDO ने इसे खासकर चीनी नेवी के मीडियम क्लास के वेसल्स के लिए ही बनाया है और इस मिसाइल की रेंज 50 से 60 किलोमीटर के बीच है और इसीलिए DRDO ने इसका नाम naval anti ship missile short range रखा है। और इसकी रेंज इसलिए कम रखी गई है क्योंकि इस मिसाइल को भारतीय हेलीकॉप्टर से भी दागा जाएगा और भारत का ध्रुव हेलीकॉप्टर इस काम में बहुत ही माहिर है और भारतीय ध्रुव हेलीकॉप्टर में इस मिसाइल को लगाया जाएगा। और अब आप लोग सोच रहे होंगे कि 50 से 60 किलोमीटर की रेंज तो बहुत ही कम है। तो आपको बता दूं, DRDO इसकी रेंज को बढ़ाने में लगा हुआ है और DRDO इसके NASM-ER यानी कि naval anti ship missile extended range को भी बना रहा है। और अभी हाल ही में जो ध्रुव मार्क थ्री हेलीकॉप्टर्स को शामिल किया गया है, उनसे ऐसी मिसाइलों को आसानी से दागा जा सकता है। और इसी ध्रुव हेलीकॉप्टर के लिए DRDO anti ship missile को बना रहा है। और आपको बता दूं, इस मिसाइल को 35 किलोमीटर दूर दुश्मन को तबाह करने में सिर्फ और सिर्फ 130 सेकंड ही लगेंगे। और अगर दुश्मन के जहाज 55 किलोमीटर की दूरी पर तैनात हो तो उनको तबाह करने में सिर्फ 200 सेकंड का समय ही लगेगा। वहीं यह मिसाइल हायर सबसोनिक यानी कि 0.8 मैक पर भी उड़ान भर सकती है। और इस मिसाइल की खासियत यह है कि यह पानी की सतह से 15 मीटर ऊपर उड़ते हुए टारगेट के पास पहुंचने पर सिर्फ 5 मीटर ही पानी की सतह से ऊपर उड़ते हुए दुश्मन जहाज को तबाह करती है। और यही खासियत इस मिसाइल को बेहतरीन मिसाइल भी बनाता है। अब आप लोगों का क्या कहना है इस NASM-SR missile पर, कमेंट में जरूर बताएं और लाइक शेयर सब्सक्राइब करके घंटी वाले बटन को जरूर दबाएं ताकि आप सभी लोगों को डिफेंस से जुड़ी खबरें हर रोज मिलती रहें। धन्यवाद।